तिलंगाना में कॉंग्रेस ने चुनावी अभ्यान की शुरुवात कर दी हैं 2 जुलाई को कॉंग्रेस नेतर राहूल गांधी ने खंबम में एक जनसभा को संबोधित किया इस दोरान राहूल गांधी ने तिलंगाना की जनेता से कई वादे किये और सरकार बनने पर 4000 रुपए प्रती महिना पेंशन देने की गूशडा की तेलंगाना में कॉंग्रेस की गारंटी को चे उथा नाम दिया गया है यह एक और कदम है गरीबों की मदद करने का इदी निरुपेदल की सायन जेडान की मरो मुंदलगू और दूसरी बात जो पोडू जमीन है पोडू लैन वो हमारे हम आधिवासी भाईयों को देंगे राहुल गांधी ने तेलंगाना की BRS सरकार पर भी जम कर निशान साधा उन्होंने कहा कि तेलंगाना की मुक्हमंत्री KCR का रिमोट कंट्रोल प्रधारमंत्री नरेंदर मोदी के हाथों में है पूद्धार मोदी जो चाहते हैं तेलंगाना की CM वो कर डेते हैं अब तेलंगाना में कॉंग्रेस पार्टी और बीजेपी की बी टीम के बीच में लड़ाई है। इंदी के आरोपो पर तेलंगाना के वित्यमंत्री और बी आरेस नेता हरिश राउं ने पलटवार किया है। उन्होंने कहा कि बी आरेस किसी की बी टीम नहीं है। अब तेलंगाना में अब तेलंगाना में लड़ाई है। उधर दूसरी तरफ आंद्रप्रदेश में पूर्वी सीम वाईएस राजशेकर रेड़ी की बेटी वाईएस शर्मिला रेड़ी कॉंग्रेस में शामिल हो सकती है। शर्मिला रेड़ी ने पिछले दिनों करनाटक की डिप्टी सीम डीकेशिफ कुमार से मुलाकात की थी। बताया जा रहा है कि YSRJP की संस्थापक शर्मिला रेड़ी लगतार कॉंग्रेस के संपर्क में है। बतादे की पिछले महीने एक दरजन से जादा विपक्षी दलों ने बिहार के पतना में बीजेपी के खिलाफ एक जुट मोचा बनाने के लिए बैठक की। विपक्षी पाटिया जल्दी फिर से बैठक करने वाली हैं। BRS और कुछ अन्य गैर बीजेपी पार्टिया दल इस समू का हिस्सा नहीं है।